पांच हजार पॉइंट ऑलमोस्ट बैंक निफ्टी में फॉल, निफ्टी में दो से तीन हजार पॉइंट का फॉल। और लिटरली दोस्तों जो आज के दिन हुआ है मार्केट में, कोई हॉरर फिल्म से कम नहीं है, उससे देखने में भी उतना डर नहीं लगता जो आज के दिन देखने को मिला। लेकिन जो लोग मेरे फ्री वाले ग्रुप पे नहीं जुड़े हैं मेरे भाई, जो लोग नहीं जुड़े हैं, Join Telegram बोल के लिखा हूं, लिंक दोस्तों डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, उस लिंक को क्लिक करके ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि उनके दिन मेरे भाई बस जो सरप्राइज, जितना पैसा आज के दिन मार्केट ने कमा के दिया है ना, वो शायद ही कभी आपको देने वाला है। और आज आप लोगों का सपोर्ट चाहिए, नहीं जेन्युइनली बोल रहा हूं दोस्तों, ये जो मेहनत के हिसाब से मैं कल आप लोगों को बताया था, जो इलेक्शन स्पेशल स्ट्रेटेजी में कल पहला वीडियो अपलोड कर दिया था, पिन पॉइंट काम दिया है। और जो लोग मेरे फ्री वाले ग्रुप पे जुड़े हैं, छापे हैं भाई पैसा। नहीं सच बताना कसम से दोस्तों, आप लोगों ने छापे हैं कि नहीं बोलिए कमेंट में, क्योंकि यार लाइक बनता है दो सौ से तीन सौ लाइक बनता है, क्योंकि जो मैंने स्ट्रेटेजी बताया था, क्या मैंने स्ट्रेटेजी कहा था कल के दिन कि भाई आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ दोस्तों दो घंटा वेट करना है, नौ पंद्रह से दस पंद्रह, दस पंद्रह से ग्यारह पंद्रह, ग्यारह पंद्रह का जो दोस्तों एक घंटे का कैंडल बनेगा, यानी कि सेकंड कैंडल का लो टूटते ही उसके नीचे पांच मिनट कैंडल क्लोज देते ही पुट बाय करना है। देखिए कैसे काम दिया, जो भी मेरे बात मान के यहां पे पुट बाय किया दोस्तों स्ट्रेटेजी के हिसाब से बारह सौ पॉइंट का वन फ्लो में फॉल मिला। निफ्टी में भी दोस्तों वही स्ट्रेटेजी कल मैंने कहा था कि दो कैंडल के लिए वेट करना है और उसका लो टूटते ही पुट बाय करना है, पांच मिनट टाइम फ्रेम क्लोज देते हैं उस लेवल के ऊपर। सिंपली दोस्तों जैसे ही मेरे लेवल टूटने के बाद सात सौ पॉइंट निफ्टी गिरा है, तो जाके फ्री वाले ग्रुप पे अभी कभी जुड़ जाइए। लाइव मार्केट में दोस्तों सब कुछ मैं वहां पे लाइव अपडेट दे रहा था। और आज के दिन जो पैसा, जो जो लोग मेरे पे भरोसा किए, और इवन मेरा क्वालिटी वाले ग्रुप पे भी दोस्तों क्लियर कट खुलते ही नाइन ट्वेंटी फोर पे हम लोगों ने फोर्टी नाइन थाउजेंड का पुट बाय कर दिया था सेवन हंड्रेड थर्टी फाइव से, और डे के आखिर में दोस्तों वो तीन हजार दो सौ सिक्सटी सेवन चला गया। यार क्या क्या हुआ है दोस्तों, बस आज के दिन बस वैसे की बारिश में कहूंगा, जाके फ्री वाले ग्रुप पे जुड़ जाइए। अब कल के दिन दोस्तों बैंक निफ्टी का बैंगर एक्सपायरी होने वाला है और बहुत कुछ चेंज हो चुका है। तो दोस्तों आप अगर कोई भी कॉल पुट होल्ड किए तो कमेंट कर लीजिए, और यार आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ये वीडियो पे only and only bank Nifty का ही एनालिसिस करेंगे। लेकिन जो सेकंड वीडियो आएगा वहां पे रिजल्ट का जो रिजल्ट निकल के आएगा दोस्तों उसका इफेक्ट क्या होगा, जो रिजल्ट एक्सपेक्ट कर रहे थे उससे बहुत डिफरेंट रिजल्ट निकल के आए हैं। तो सेकंड वीडियो के लिए इंतजार करिए, करेक्ट पांच बजे मैं अपलोड कर दूंगा। तो चलिए ये वीडियो स्टार्ट करते हैं दोस्तों। तो यहां पे only only bank Nifty expiry special discuss करेंगे। रियली ब्लैक फ्राइडे सुना था, बट ब्लैक ट्यूसडे भाई लोअर सर्किट मारते मारते बचा यार, बस दो सौ पॉइंट नीचे आते ही खत्म, आज के दिन खत्म हो जाता बैंक निफ्टी।
सीरियसली। तो कल के दिन के लिए पहला प्लान दोस्तों, पागलपन में यही कहूंगा, एक एक कैंडल में जो आज का आज के दिन हुआ और कल के दिन भी वही उम्मीद दिख सकता है। तो कल के दिन पहला प्लान, अगर मार्केट कल के दिन flat to little gap down खुल गया, खुलते ही आपको 46,077 ये वाला लेवल टूटता हुआ दिखाना, then definitely दोस्तों आप पुट के तरफ अगेन जाइए, क्योंकि इसके पीछे मैं आपको रीजन बता देता हूं। क्योंकि भाई आज जो छापे हो कल के दिन वही तो आप रिस्क लीजिए, क्योंकि भाई स्ट्रेटेजी काम दिया ना, बिलीव नहीं हो रहा है कल आज फिर से मैं वही मार्केट टाइम पे स्ट्रेटेजी है, बच्चों वाला स्ट्रेटेजी था, बच्चों वाला स्ट्रेटेजी था, लिखा था देखिए 11:15 के बाद कैसे अप्लाई करें, कुछ नहीं, दो घंटा वेट करना है, सेकंड जो एक घंटा कैंडल है लो टूटने के बाद पुट बाय करना है, वही तो था। और पांच मिनट कैंडल क्लोज देते मैंने पुट बाय करने को कहा था। तो यार जो आज के दिन आप लाइक कमा के रखें वही कल रिस्क लगाइए। 46,077 के नीचे जाएगा तो कल के दिन मार्केट में और डेफिनेटली पैनिक देखने को मिल सकता है। इसके पीछे मैं आपको रीजन बता देता हूं। पहला रीजन दोस्तों, यहां पे अगर आप देखोगे एक बार कहीं ना कहीं टच किया इसी ट्रेंड लाइन को, अपसाइड का क्लियर कट मोमेंटम। उसके बाद अगर आप देखोगे दूसरी बार टच किया बैंक निफ्टी, इतना बड़ा मोमेंटम, तो यहां पे एक बार, यहां पे दो बार, और यहां पे अगर आप बाद में आके देखोगे आज के दिन जो मैंने कहा कि लोअर सर्किट लगते लगते बचा है भाई, और वो पूरा क्रेडिट देना चाहता हूं ये ट्रेंड लाइन को भाई, यही आज के दिन बैंक निफ्टी को लाइव सेव किया है, नहीं तो इज्जत चला जाता बैंक निफ्टी का यार। दस परसेंट, दस परसेंट मैं खुद देख रहा था और मैं सोच रहा था कि गया गया गया, एंड then जैसे ही ट्रेंड लाइन टच किया और इतना बड़ा ग्रीन कैंडल मारा, थोड़ा सा कहीं ना कहीं दोस्तों आपका भी सांस रुका होगा कि चलो यार फाइनली रुका, और एक लॉजिकल प्लेस पर आप, आप क्लियरली देख पा रहे हैं ट्रेंड लाइन एक बार टच किया था ऊपर गया था, यही ट्रेंड लाइन दो बार टच करके ऊपर गया था, और यही ट्रेंड लाइन आज के दिन टच किया, और टच करने के बाद अगर आप देखोगे कहीं ना कहीं 2000 पॉइंट ऊपर भी गया है एक एक मिनट में। आज के दिन आपने देखा होगा दोस्तों 500-700 पॉइंट का एक एक मिनट में आपने कैंडल बनता हुआ दिखा होगा। आज के दिन इवन जो हमने प्रीमियम ग्रुप पे दोस्तों पुट मैंने बाय करने को दिया था, बिलीव नहीं करेंगे आप, टाइमिंग जाके देखिए, चार मिनट में 488 पॉइंट दिया है, चार मिनट में वो भी लेते ही। तो यार कल के दिन के लिए यही प्लान है कि अगर फॉल करना है तो 46,077 के नीचे, 46,000 सॉरी 46,077 के नीचे डेफिनेटली आपको फॉल देखने को मिलेगा, क्योंकि 46,000 एक राउंड लेवल है वो भी टूट जाएगा, एंड इतना बड़ा ट्रेंड लाइन वो भी टूट जाएगा। और आज के दिन जहां जो जहां पे बैंक निफ्टी संभाला अपने आप को, संभाल के 2000 पॉइंट ऊपर गया था, जब वो स्विंग टूटेगा ना कोई बचाने के लिए नहीं आएगा, फ्री फॉल आपको देखने को मिल सकते हैं और पुट अनवाइंडिंग देखने को मिल सकता है। अगर मैं लाइक बाइंग की आपको उम्मीद दूं तो दोस्तों कल के दिन अगर फ्लैट खुला और जो कहीं ना कहीं कमेंट है वो अगेन कंटिन्यू किया लाइक अभी भी चांस है हंड्रेड परसेंट वो वही करेगा, बट कहीं ना कहीं दोस्तों मार्केट का जो एक्सपेक्टेशन था, आप लोग आ, समझ रहे हैं, कहीं ना कहीं लोग ज्यादा उम्मीद कर रहे थे, उस उम्मीद पे कहीं ना कहीं नहीं खड़ा, खड़ा उतर पाया। और उसके बाद जो सेलिंग आया दोस्तों, आधा जो सेलिंग आया वो उस उम्मीद पे खड़ा नहीं उतर पाया, उसके लिए वो सेलिंग आया। उसके बाद का जो दस पैंतालीस ग्यारह बजे के बाद सेलिंग आया वो कहीं ना कहीं पेनिक में सेल हुआ है दोस्तों। बहुत सारे लोग कहीं ना कहीं डर के मारे पेनिक में, अरे भाई कुछ नहीं हुआ तो जो भी स्टॉक होल्ड किए वो सेल करते जाते हैं, उसके लिए हुआ है। तो रीजन एक नहीं है, रीजन दो है। होप आप मेरी बात को समझ पा रहे हैं। तो कल के दिन अगर फ्लेट खुला और फ्लेट खुल के 48,347 ब्रेकआउट आपको करता हुआ दिखा, ठीक है, बाय की तरफ जा सकते हैं, रिस्क ही बहुत रहेगा क्योंकि आज के दिन का जो ट्रेंड है बहुत डाउनसाइड है। लेकिन मैंने क्या कहा, वही गवर्नमेंट अगर रिपीट होने वाला है then definitely आपको पॉजिटिविटी डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट देखने को मिलेगा। अगर 48,347 के ऊपर हायर हाई बनने लग गया तो। इसके पीछे रीजन सिंपल है, अगर आप देखोगे दोस्तों एक अच्छा खासा ट्रेंड लाइन है, तो एक बार ट्रेंड लाइन टच किया डाउनफॉल मोमेंटम, दूसरी बार ट्रेंड लाइन टच किया डाउनफॉल मोमेंटम, तीसरी बार ट्रेंड लाइन टच किया डाउनफॉल मोमेंटम, एंड then यहां पे भी अगर आप देखोगे दोस्तों एक बार रेजिस्टेंस लिया था, तो ये तो ट्रेंड लाइन है, ट्रेंड लाइन तो टूट गया, लेकिन टूट के ऊपर तो गया था, लेकिन यहां से अगर आप देखोगे टर्न क्या है, सो 48,084 से 48,347 प्रॉपर कहीं ना कहीं दोस्तों एक रेजिस्टेंस था। यहां पे अगर आप देखोगे एक रेजिस्टेंस था, इसी रेजिस्टेंस 48,347 के ऊपर डेफिनेटली हम बाइंग की तरफ जाएंगे। ये क्लियर हो गया दोस्तों पूरे के पूरे। अगर मैं प्लान सी और डी की बात करूं, दोनों तो प्लान हम डिस्कस कर दिए, और एक प्लान मैं आपको बता देता हूं। यहां पे ना एक रेजिस्टेंस लेवल दोस्तों कहीं ना कहीं बना के रख लीजिए यहां पे, और कल के दिन मेरे एक बात याद रखिए परफेक्ट, यहां पे ये रेजिस्टेंस की मैं बात कर रहा हूं अड़चालीस हजार तेईस से अड़चालीस हजार तीन सौ छप्पन। अगर कल के दिन बाय चांस मार्केट फ्लेट या फिर लिटिल गैप अप खुल के ऊपर जाता है, इसी जोन से आपको कहीं ना कहीं लोअर लो दिखा, इसी जोन से आपको एक रेड कैंडल दिखा, और उस रेड कैंडल का अगर आपको लाइक कहीं ना कहीं लो ब्रेकडाउन करता हुआ दिखा पांच मिनट का, देन डेफिनेटली आप पुट के तरफ जा सकते हैं दोस्तों, क्योंकि 48,073 से 48,356 प्रॉपर कहीं ना कहीं अगर आप देखोगे एक रेजिस्टेंस है, यहां पे रेजिस्टेंस है, यहां से दो बार मार्केट फॉल किया है दोस्तों, तो कल अगर जाएगा एक बार में तो तोड़ नहीं पाएगा, यहां से यू टर्न मार सकता है। तो कल सेलिंग का अपॉर्चुनिटी थोड़ा ज्यादा ढूंढिए ट्रेंड के साथ जाने के लिए। अगर कल के दिन पॉजिटिव न्यूज आता है देन डेफिनेटली मार्केट फिर धीरे धीरे अपना भाई गिरने के, अब आप खुद सोचिए यार, गिरा कितना 4467, उठा भी तो दोस्तों 2042 ना, तो उठने के लिए कुछ बहुत बड़ी बात नहीं है। कल उठने को यहां 4000 पॉइंट भी ऊपर जा सकता है, वो कोई बड़ी बात नहीं है। बस बात इतना है कि जो एक्सपेक्ट कर रहे थे लोग वो नहीं आया और उसके लिए कहीं ना कहीं आप अपसेट हो जाते हैं। रियल लाइफ में भी ये लागू होता है दोस्तों। आप लोगों, आप भी अपने फीलिंग्स को लाइक पूछिए, आप अगर कोई चीज चाहते हैं या फिर जो एक्सपेक्ट करते हैं अगर उतना नहीं मिलता, चाहे वो मिल जाए, आप अगर कहीं ना कहीं यार पांच लाख का बाइक खरीदना चाहते हैं और खरीदेंगे आप अगर दो लाख का, तो बाइक तो आप खरीदे हैं, कोई दिक्कत वाली बात, बात नहीं है, बाइक तो आपने खरीद लिया, बट आपका एक्सपेक्टेशन पांच लाख का था, आप दो लाख का न्यू बाइक भी खरीदते हैं ना, तब भी वो हैप्पीनेस अंदर से नहीं आता। ठीक है काम चलाओ, हाँ खुश हैं, इस टाइप का फीलिंग्स आता है। जबकि अगर आप पांच लाख का बाइक अपने ड्रीम बाइक खरीदते देन डेफिनेटली वो हैप्पीनेस आता। तो वही कहीं ना कहीं मार्केट में लागू हुआ, जो एक्सपेक्टेशन था अगर वो आता तो मार्केट में अपर सर्किट भी लग जाता, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है। वहां से लोअर कहीं ना कहीं आए तभी जाके मार्केट में डाउनफॉल आया है। तो सीधी सिंपल सी बात है, प्लान सी पे जाते हैं दोस्तों। अगर कल के दिन मार्केट बहुत बड़ा गैप अप खुला तो मैं ये नहीं कह सकता कि डाउनफॉल देगा बोल के। कल के दिन अगर बड़ा गैप अप खुला तो सिंपल प्लान रखेंगे, पंद्रह मिनट कुछ मत कीजिए। पहला पंद्रह मिनट का जो भी कल कैंडल बनेगा, गैप अप अगर खुला, उसका हाई आपको ब्रेकआउट करता हुआ दिखा, अलग रूप मार्केट का देखने को मिलेगा, फिर ऊपर जाएगा। उसका आपको अगर लो ब्रेकडाउन करता हुआ दिखा कल के दिन तो डेफिनेटली पुट के तरफ जाएंगे, ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है। और गैप डाउन भी खुला तो सेम दोस्तों, पंद्रह मिनट वेट करना है, लो टूटा सेल के तरफ, हाई टूटा बाय के तरफ, क्लियर हो गया पूरे के पूरे दोस्तों। अब चले जाते हैं ऑप्शन चेन पे, 47,200 के आसपास क्लोज दिया है। अब आ चुके हैं बैंक निफ्टी के ऑप्शन चेन पे। जो आज के दिन पुट राइटर का हालत हुआ है, जितने भी लोग कल के दिन कॉल होल्ड करके गए थे, सॉरी फील कर रहा हूं दोस्तों उनके लिए, उनका आप फीलिंग समझ सकते हैं कि कितना बड़ा उनका लॉस हुआ होगा। और खास करके पुट राइटर का इतना तेजी से आज के दिन प्रीमियम बढ़ा, और जो कहीं ना कहीं दोस्तों वायलेंट मूव था भाई, कल दिख रहे देख, हम देख रहे थे इक्यावन हजार पे, एंड मुझे बिलीव नहीं हो रहा कि आज हम 47 हिसाब कर रहे हैं 47,000 का, तो बड़ा ही कहीं ना कहीं शॉकिंग आप कह सकते हैं। तो 47,200 पे दोस्तों कहीं ना कहीं क्लोज दिया है। सो 47,300 पे 200, देखिए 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 अभी भी डाउट है। अगर इतना ही कॉन्फिडेंस होता कि मार्केट गिर ही जाएगा तो कॉल राइटर आ जाते 10 10 20 20 लाख, नहीं आए हैं। यहाँ पे देखोगे कॉल राइटर 47,300 पे 1,82,000 है, उसके ऊपर अगर आप देखोगे 1,64,000, उसके ऊपर 7 लाख, 1 लाख, इतना बड़ा फॉल मार्केट में, नॉर्मल मार्केट में आपने अगर देखा होगा 300-400 पॉइंट फॉल हो जाता है ना, 10-10 8-8 लाख कॉल राइटर आ जाते हैं। आज 4000 पॉइंट फॉल होके भी अगर आप देखोगे, कोई कोई आप खुद सोचो यार, कल कहीं ना कहीं एक्सपायरी है बैंक निफ्टी का, एक्सपायरी होते हुए इतना बड़ा फॉल आते हुए डबल डिजिट में भी कॉल राइटर नहीं है। सीरियसली अड़चालीस हजार पे अगर आप देखोगे 11 लाख सिर्फ कॉल राइटर हैं, कितने दूर पे, और ऊपर का अगर आप देखोगे कहीं ना कहीं डबल डिजिट में राइटिंग ही नहीं है, एक एक लाख कॉल राइटर हैं। तो जो आखिरी टाइम पे थोड़ा रिकवर किया, क्योंकि रिजल्ट तो अभी मैं जो वीडियो बना रहा हूं तब तक तो निकलेगा नहीं, वो तो 6-7 बजे के बाद पता चलेगा, तो अभी भी डर है, इसीलिए कॉल राइटर को फुल कॉन्फिडेंस नहीं है। तो इसीलिए दोस्तों सीधी सिंपल सी बात है, तो कल के दिन अगर जो बाइंग का लेवल बताया उसके ऊपर गया तो डेफिनेटली लॉन्ग की तरफ जा सकते हैं। और पुट राइटर कहां दिखेंगे मेरे भाई, नहीं पढ़ना उनके लिए आज के दिन मतलब इंसल्ट होगा कि उनके लिए मैं कुछ बोलूं, पुट राइटर का हम डाटा पढ़ें बोल के, भाई कंप्लीटली वॉश आउट।
वो दिखेंगे ही नहीं कुछ दिन के लिए। यहाँ पे अगर आप देखोगे 47,000 पे, मतलब मुझे बहुत बुरा लग रहा है, नहीं सच में ये बुरा लग रहा है दोस्तों, मजाक में नहीं है, बुरा मैं लाइक फील कर रहा हूं कि मुझ में सोचा भी नहीं था कि भाई ऐसे दिन देखने को मिलेगा कि कल एक्सपायरी है बैंक निफ्टी का और 47,000 के राउंड लेवल हैं और वहां पे 8,430 सिर्फ पुट राइटर है। मतलब इतने बुरे दिन देखने को मिलेगा अपने करियर में नहीं सोचा था। सीरियसली आप भी खुद सोचिए दोस्तों कि 47,000 एक राउंड नंबर है, नीचे ट्रेंड लाइन है, कल एक्सपायरी है, बैंक निफ्टी जैसे इंडेक्स जहां पे भाई करोड़ों मिलियंस बिलियन लोग कहीं ना कहीं ट्रेड करते हैं और वहां पे आपको कितने पुट राइटर देखने को मिलेंगे 47,000 के लेवल पे सिर्फ 8,430, 1 लाख भी नहीं पहुंचा, 50,000 भी नहीं दोस्तों। तो सीधी सिंपल सी बात है, पुट राइटर का डर कम मतलब बहुत ही ज्यादा है दोस्तों, तो कल मार्केट गिर भी सकता है और 47,000 के नीचे गया तो फिर खत्म है बात। सीरियसली मैं बोल रहा हूँ, खत्म है बात। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कर दीजिए, जाके फ्री वाले ग्रुप पे अभी कभी दोस्तों ज्वाइन कर लीजिए एंड अपने मम्मी पापा को बहुत सारा प्यार दीजिए, उनका हमेशा प्यार कीजिए। सेकेंड वीडियो पे आ रहा हूं मैं, निफ्टी एंड then दोस्तों मिड कैप निफ्टी फिन निफ्टी सब डिस्कस करेंगे, मजा आएगा तो जाके। और यार ये स्ट्रेटेजी आपने नहीं देखा है ना, एक बार जाके देखो यार, जो मैंने कहा था वो नहीं हुआ तो यार अनसब्सक्राइब करके चले जाइए। प्रॉपर स्ट्रेटेजी आज के दिन एक्सप्लेन भी किया, सेकंड वन आवर कैंडल का लो ब्रेक किया, बूम, यहाँ पे निफ्टी भी वही हुआ, second one hour candle like breakdown किया, बूम, पागलपन पैसा दिया है। तो जाके फ्री वाले ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए। सेकंड वीडियो मिलते हैं, take care, bye and see.